हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल green garden RBL में। तो दोस्तों, विंटर की तैयारी हमने शुरू कर दी है और आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप भी विंटर की तैयारी शुरू कर रहे हैं कि अभी नहीं। तो अभी तो हल्की हल्की सी ठंडी हो रही है रातों में और तो अब ये सभी पॉर्चुलाका भी अब जा रहे हैं, जा चुके हैं। flowers तो अभी भी इसमें खिल रहे हैं, लेकिन अब जो है देखने में भी अब उतना खूबसूरत नहीं लग रहा है ये प्लांट। तो इन सबको हटाना है और इसकी मिट्टी को निकालना है, तो ये सबसे बड़ा टास्क है दोस्तों। और ये जो है जितने भी पॉट खाली होंगे उन सभी को साफ़ करना और फिर से उन्हें पेंट करना और फिर से नई मिट्टी करना, मतलब इसी मिट्टी को निकाल करके फिर से नया करना या जिसे रिचार्ज करना कहेंगे। तो ये सभी काम अभी बहुत ज़्यादा है garden में। तो कैसे आपको मिट्टी निकालनी है ये आप देखिए। तो मिट्टी में पहले आप पानी डाल दें जिससे कि हल्की सी मॉइस्ट रहे सॉइल, तो बड़ी आसानी से ही ये प्लांट आप निकाल सकते हैं। इस तरह से आप खींच करके भी निकाल सकते हैं और मिट्टी को चेक कर लें, हल्का सा उसमें नमी होना चाहिए। बहुत ड्राई रहेगी मिट्टी तो फिर उसमें से प्लांट निकलेंगे नहीं और फिर मिट्टी पूरे में फैल जाएगी। तो इस तरह से भी आप निकाल सकते हैं जैसे पहले दिखाया था। और दूसरा प्रोसेस ये है कि पूरे गमले से आप मिट्टी को, पूरा प्लांट को निकाल लें और उसके बाद ये धीरे से इसको खींच करके अलग कर लें। तो ये दोनों तरीके ही बहुत आसान हैं। मैंने भी इसी तरीके से सारी मिट्टी को निकाल लिया है, क्योंकि मिट्टी आप बार-बार शहरों में रहते हैं तो बार-बार मंगाना पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसी मिट्टी में हम फिर से खाद मिलाएंगे और इसे अच्छे से धूप में सुखा लेंगे, तो जिससे कि ये मिट्टी फिर से हम यूज कर पाएँ। तो दोस्तों ये प्रोसेस करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है क्योंकि मिट्टी पूरे में फैल जाती है और फिर आप चाहें तो उस मिट्टी के नीचे एक पॉलीथीन बिछा लें कोई भी, तो इससे ये होगा कि मिट्टी फैलेगी नहीं। और हाँ, ये जो नीचे आपने ढेपली रखी थी उसको भी कलेक्ट कर लें, क्योंकि फिर से हमें प्लांट लगाने हैं। तो अगर इसे फेंक देंगे तो फिर से इसे लाने में या ढूंढने में मुश्किल होगी। तो जितनी भी ढेपली निकल रही थी हम जो है उस सबको इकट्ठे करते गए और आप भी इसी तरीके से करिएगा। और ये देखिए मिट्टी में हल्की सी नमी है, तो जिससे कि ये प्लांट निकालना काफ़ी आसान हो गया था। और जितने भी आप देखिए इसमें रूट्स हैं उन सभी को अलग कर लेना है अच्छे से। मिट्टी में जो भी गांठें हैं उसको भी अच्छे से महीन कर लेना है। आप ये सब काम करते समय ग्लव्स ज़रूर पहन लें। अ, मेरे नेल्स हैं नहीं और मुझे ग्लव्स की थोड़ा सा आदत नहीं है, तो मैं ऐसे ही करती हूँ। लेकिन अगर आपको आपके नेल्स हैं तो नेल्स में बहुत ज़्यादा मिट्टी भर जाती है, तो ये सभी काम करते समय ग्लव्स ज़रूर पहनें।
और दोस्तों ये देखिए कितने सारे पॉर्चुलाका मैंने अलग कर लिए मिट्टी से और इसमें से मैंने कुछ पहले सेव करके रख लिया है जिससे कि अगले साल के लिए मेरे पास ये रहेंगे। तो दोस्तों ये आप चाहें तो इसे कंपोस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन गीले प्लांट को कंपोस्ट में नहीं डालना है, इसे सुखा करके ही कंपोस्ट में डालें। और ये देखिए इतनी सारी मिट्टी निकल आई है प्लांट से। तो अभी तो ये काफ़ी मॉइस्ट है, नमी है इसमें और इसमें बहुत सारे बरसात की वजह से एल्गी और फंगस भी लग जाते हैं मिट्टी में। तो मिट्टी को अच्छे से सुखाना है और जो भी पॉट खाली हुए हैं उनको भी साफ़ करना है अच्छे से। अगर पेंट का करने की ज़रूरत है तो पेंट भी करना होता है, अभी मैं भी पेंट करूँगी। तो मिट्टी को भी एक से दो दिन धूप में रख दें जिससे अच्छी तरीके से ये सूख जाएगी और सूखने के बाद इसमें जो भी फंगस होंगे वो सभी ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों ये रही मेरी विंटर की तैयारी, कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। Okay friends, bye.